Hello everyone, welcome to GATE Academy and Unacademy. आप लोगों की प्रिपरेशन कैसे चल रही है? जबरदस्त चल रही है कि नहीं चल रही है? जनरल एप्टीट्यूड बहुत इंपॉर्टेंट है, 15 आउट ऑफ 15 स्कोर करना है ना आपको, तो ज्योमेट्री एंड मेंसुरेशन के सेक्शन को एकदम स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। आपको एक एक कंसेप्ट समझना पड़ेगा। ये कंसेप्ट देखिएगा इस शॉर्ट वीडियो में, है ना। GATE के क्वेश्चंस आ चुके हैं इस कंसेप्ट में, तो आपको समझना जरूरी है कि ऐसे क्वेश्चन जो बहुत इजी होते हैं और आप पूरा कैलकुलेशन के चक्कर में जो है टाइम लगा देते हो, उसको कैसे आप शॉर्ट में निपटा सकते हो, शॉर्ट में सॉल्व कर सकते हो। ये कंसेप्ट देखिएगा, same perimeter concept. Same perimeter concept का मतलब यह है कि आपके पास अगर डिफरेंट टू डी फिगर्स हो, ठीक है, और उनके पेरीमीटर सेम हो, माना अगर आपके पास हेक्सागन है, स्क्वायर है, ट्रायंगल है, सभी के पेरीमीटर सेम है, है ना, साथ में चलो सर्कल भी है, तो क्या आप बता पाओगे अगर पेरीमीटर सेम भी है तो क्या उनका एरिया सेम होगा क्या? सबसे पहले ये बताओ, पेरीमीटर सेम होने की वजह से एरिया सेम होगा क्या? अगर नहीं होगा तो किसका एरिया ज्यादा होगा? सर्कल का एरिया ज्यादा होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल का ज्यादा होगा, या फिर स्क्वायर का ज्यादा होगा, या हेक्सागन का ज्यादा होगा? क्या आप ये बता पाओगे क्या? है ना, ये कंसेप्ट सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, अगर मान लीजिए मैं ये कहूं कि आपके पास एक वायर है, ठीक है, आपके पास एक वायर है, ये वायर की एक लेंथ भी ले लेते हैं, वायर की लेंथ है 44 सेंटीमीटर, वायर की लेंथ है 44 सेंटीमीटर, तो वायर की ये लेंथ हो गई 44 सेंटीमीटर। और आपसे कहा गया कि ये बताओ कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल इसी वायर से अगर फॉर्म किया जाए, इसी वायर से, है ना, इसी वायर के पेरीमीटर से, तो इसका एरिया क्या ये जो स्क्वायर सेम वायर से अगर फॉर्म किया गया उससे ज्यादा होगा, या फिर ध्यान से देखिएगा, या फिर अगर एक सर्कल सेम यहां पे सेम सरकमफरेंस से अगर फॉर्म किया जाए तो क्या उसका एरिया सबसे ज्यादा होगा या सबसे कम होगा? जो भी होगा, अगर आपको बताना हो तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है, वैल्यू कैलकुलेशन स्टार्ट करोगे। यहां पे देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल का अगर टोटल पेरीमीटर 44 है, दैट मींस कि इसका एक साइड 44 बाई 3 होगा। क्लियर है? आपको मालूम है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, root three by four side square होता है। और मैं अगर आपसे कहूं कि एरिया आप कैसे फाइंड आउट करोगे, आप कर लोगे फॉर्मूला पुट करके, तो ये वैल्यू क्या आएगी एरिया की, तो अप्रोक्सीमेटली एरिया क्या होता है, ऑक्यूपाइड स्पेस होता है, तो अप्रोक्सीमेटली आपको वैल्यू मिलने वाली है 95, है ना, अराउंड 93 पॉइंट या 98 पॉइंट समथिंग होगा, अराउंड 95 मान लो, ठीक है। और इसके बाद जब मैं स्क्वायर की बात करता हूं, आपको मालूम है कि 44 सेंटीमीटर इसका आ, टोटल पेरीमीटर है, तो एक साइड का लेंथ क्या हो जाएगा 11 सेंटीमीटर। और अगर एरिया की बात कर लें तो एरिया क्या हो जाएगा इसका 1 टू 1 सेंटीमीटर स्क्वायर।
क्लियर है? तो इन दोनों में बेटा आप देख पा रहे हैं क्या किसका एरिया ज्यादा है? कंपैरेटिवली स्क्वायर का एरिया ज्यादा है। क्यों है मैं आपको अभी एक्सप्लेन करूंगा। इसके बाद सर्कल देख लीजिए, सर्कल देख लीजिए और सर्कल का एक कंसेप्ट और आ जाएगा, ये भी आप सीख लीजिए, ध्यान से देखिएगा। अगर बाय द वे आपके पास कोई सर्कल है, कोई सर्कल है और उसका रेडियस, ध्यान से सुनिएगा बेटा, उसका रेडियस सेवन का मल्टीपल है या सेवन का हाफ है, सेवन से रिलेटेड है एक तरीके से, तो यहां पे एक शॉर्ट ट्रिक कंसेप्ट आता है, ध्यान से सुनिएगा, R two pi R pi R square का। क्लियर है ये क्या कंसेप्ट होता है? इसको ध्यान से सुनिए आप लोग, आप लोगों को बहुत हेल्प मिलेगा, है ना, एग्जाम में आप तुरंत आंसर कर पाओगे। अगर मान लो सेवन यूनिट इसका रेडियस है तो फिर एक फैक्ट है बेटा, आप कैलकुलेशन कर सकते हो, टू पाई आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ ट्वेंटी टू बाई सेवन होगा, seven cancel, twenty two into two forty four, तो सेवन फोर्टी फोर वन फिफ्टी फोर का रिलेशन। क्लियर? अगर बाय द वे ध्यान से सुनिएगा, अगर बाय द वे रेडियस फोर्टीन हो, बाय द वे रेडियस फोर्टीन हो, इसका मतलब है कि सेवन का ट्वाइस है, तो क्या एरिया में कोई फर्क आएगा, है ना। पहले आप सरकमफरेंस देख लीजिए, तो सरकमफरेंस अगर आप देख रहे हैं तो 44 फोर इंटू टू सेम कांस्टेंट से आप मल्टीप्लाई कर दो, आपको वैल्यू क्या मिलेगी, 88 मिलेगी। क्लियर है? जब आप एरिया पे आते हो तो, एरिया पे आते हो तो क्या यहां भी इंटू टू करेंगे क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्यों? यहां पे देखिए, यहां सिंगल आर है, सिंगल आर, ये तो कांस्टेंट है ना, ये वेरी करेगा ना, आर आर ये आर स्क्वायर है, यानी कि टू का स्क्वायर फोर यहां मल्टीप्लाई होगा और ये वैल्यू हो जाएगी सिक्स वन सिक्स। अगर बाय द वे यहां पे सेवन की जगह थ्री पॉइंट फाइव हो, सेवन के जगह पे थ्री पॉइंट फाइव, क्या कहा मैंने, सेवन के जगह पे थ्री पॉइंट फाइव हो तो क्या ये रिलेशन सेम रहेगा? क्या सेम रहेगा? ये पॉइंट आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। ये पॉइंट आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि अगर 3.5 अगर रेडियस है तो एरिया क्या होगा। क्लियर है? वापस लौटते हैं, अभी तो मैंने बता दिया आपको कि 44 सेंटीमीटर अगर सरकमफरेंस है तो रेडियस कितना होने वाला है, रेडियस होने वाला है सेवन। क्लियर? रेडियस सेवन होने वाला है और एरिया कितना होगा, एरिया होगा 154। तो बेटा यहां से आपके पास कंक्लूजन क्या है, सेम पेरीमीटर कंसेप्ट का एक जबरदस्त कंक्लूजन आ गया कि जिस पॉलीगन का साइड कम होगा उसका एरिया कम होगा। जैसे जैसे साइड इंक्रीज हो रहा है एरिया भी इंक्रीज हो रहा है। आप हेक्सागन कैलकुलेट करके कमेंट करेंगे कि हेक्सागन का 44 सेंटीमीटर पेरीमीटर के लिए क्या एरिया आएगा बेटा, ठीक है। लेकिन अगर सर्कल है तो उसका एरिया सबसे ज्यादा होगा। होपफुली आपको ये कंसेप्ट पसंद आएगा। फिर मुलाकात करेंगे नए कंसेप्ट के साथ। लव यू ऑल, जय हिंद।